सो सर, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, Sagar 5G YouTube channel. आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं लेडीज सूट की cutting डिज़ाइनदार किस प्रकार करते हैं। तो ये हमारा सूट है, ये दो मीटर का कपड़ा है। तो इसमें लैश ये लगी हुई है और इसमें पल्ला है। इसको पहले हम इस प्रकार से कच्चा लगा हुआ है, इसको खोल लेते हैं। तो हम पीस को इस प्रकार से पहले इसकी लंबाई जो है सैंतीस इंच है, तो इस प्रकार से पहले हम इसको चेक कर लेंगे। इस प्रकार से है, तो इसको हम लंबाई के हिसाब से ये लेस लगी है, इसको हम बाद में खोलेंगे। पहले हम इसकी लंबाई चेक कर लेते हैं। इस प्रकार से सैंतीस इंच है, तो यहाँ पे सैंतीस अड़तीस इंच आ जाएगी, आराम से हमारा सूट cutting हो जाएगा इसमें। तो ये लेस जो है इसको हम इस प्रकार से ये हम खोले, ये कच्चा लगा हुआ होता है, इसको हटा दिया। अब इसकी लाल जो पैपिन नीचे की रह गई इसको भी खोल लेते हैं। अब ये वाली पैपिन इधर लगेगी, इसको हम बाद में सिलाई से बताएंगे आपको। अब इसके बाद में हम इसको इस हिसाब से चेक करेंगे। पहले हम बीचों बीच में cutting हमारी हो पाएगी नहीं हो पाएगी इसमें, क्योंकि इसमें ये बटन टेक और ये ये कच्चा लगा है, इसको भी हम इस हिसाब से खोल लेंगे। इसके बाद में पीस की cutting करेंगे, क्योंकि इससे हमारा गला अल्टर हो सकता है। तो इसको हम कच्चा लगा है, इसको हटा लेते हैं इस प्रकार से। तब तक के हम आपको लंबाई और नाप के बारे में बता देते हैं। तो नाप आपके स्क्रीन पर दिखेगी, आप देख सकते हैं। सैंतीस इंच लंबाई, चौंतीस इंच सीना, तीस इंच कमर, बारह इंच कंधी, चौंतीस इंच हिप और अठारह इंच आस्तीन है। इसी के नाप से हम बिल्कुल बराबर cutting करेंगे। आप नाप को अच्छी तरीके से एक बार फिर से देख लें। हम कपड़े को इस प्रकार से चेक कर लेंगे एक बार। यहाँ पे चौंतीस इंच सीना है तो यहाँ पे साढ़े आठ और ये दबाव हमारा हो जाएगा। यहाँ पे नौ नौ दूनी अठारह चाक रखेंगे तो दबाव के साथ इस प्रकार से चेक कर लेंगे। दो इंची ज़्यादा होना चाहिए।
अब हम आपको cutting बताएंगे। तो सबसे पहले ऊपर की मारिक जो होती है, यहाँ पे बूटी छोड़ करके आधा इंच ऊपर ले लेंगे इस प्रकार से, और यहाँ से लंबाई सैंतीस इंच है हमारी। अब यहाँ पे सैंतीस इंच ही लंबाई आ रही है। अगर आपकी लंबाई कम पड़ती है तो आप ऊपर से भी ले सकते हैं। फ़िलहाल इसमें बूटी है। और यहाँ पे हम लेस को बढ़ा लेंगे तो चालीस इंच तक का हो जाएगी लंबाई। तो पहले हम यहाँ पे गले और आस्तीन के लिए छः इंच, फिर कमर का निशान लगाएंगे। कमर हम तेरह इंच पे इस प्रकार से निशान लगा लेंगे। अब ये दोनों मारिक हम कर लेते हैं। अब ये दोनों मारिकें हमारी हो चुकी हैं। अब इसके बाद में हम चाक ऊपर से छः इंच जो गिराया था वहाँ से हम तेरह इंच पे चाक खोल लेंगे। अब इसको भी मार्किंग कर लिया है। नीचे मार्किंग करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि लंबाई आप पूरी फुल है, आप इसमें बढ़ा भी सकते हैं। अब इसके बाद में कंधी बारह इंच है तो यहाँ पे छः, अब यहाँ पर भी छः इंच का निशान लगा लेंगे। अब सीने का निशान लगाएंगे। चौंतीस इंच सीना है तो यहाँ पे साढ़े आठ, साढ़े आठ यहाँ पे लगाएंगे। चौथाई के हिसाब से साढ़े आठ का सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस। अब कमर है तीस इंच, यहाँ पे साढ़े सात, साढ़े सात का पंद्रह, पंद्रह दूना तीस। तो यहाँ पे चौथाई के हिसाब से चलता है। तो यहाँ पे हिप भी हमारी चौंतीस इंच है तो यहाँ पर भी हम साढ़े आठ का लगा लेंगे। अब इसके बाद में हम, अब हम नीचे का बॉटम अठारह इंच, तो यहाँ पे नौ इंच का निशान लगा लेंगे इस प्रकार से, नौ दूनी अठारह हो जाएगा। अब इसको हम मार्किंग कर लेते हैं। पहले बारह इंच ये कंधी, अब इसके बाद में दूसरी फंटी से हम इस प्रकार से साइड की मार्किंग कर लेंगे। अब इधर हम इस प्रकार से करेंगे, फंटी को घुमा लेंगे और इस हिसाब से कर लेंगे। अब ये जो दबाव है इस प्रकार से हम यहाँ पे एक इंची या सवा इंची ले लेंगे इस प्रकार से, और इधर ये वाला दो इंची या डेढ़ इंची, हम डेढ़ इंची ले रहे हैं इस प्रकार से। यहाँ पे हम गले के लिए ढाई इंच का निशान लगा लेंगे और इधर भी ढाई पौने तीन इस प्रकार से निशान लगा लेंगे। अब ये हमारा गला हो चुका। अब आस्तीन की राउंडिंग इस प्रकार से कर लेंगे। अब ये हमारा सूट कंप्लीट फ्रंट पल्ला यानी सामने का हो चुका है। अब इसको cutting कर देते हैं। अब हम आपको बैक पल्ला की cutting बताते हैं। यहाँ पे एक निशान उठा लेंगे, ये दोनों निशान हमने उठा लिया है और यहाँ पर भी एक निशान उठा लिया बीचों बीच में। अब हम बैक पल्ला की cutting आपको बताएंगे।
अब इस प्रकार से हमने डबल फोल्ड कपड़ा अच्छी तरीके से बिछा लिया। अब इसी पे हम अपना सामना इस प्रकार से रख लेंगे। अब बिल्कुल बराबर इस हिसाब से कर लिया। अब इसके बाद में हमें cutting इसी पे करना है, केवल आस्तीन की एक इंची मात्र इसमें बढ़ाना है गोलाई, क्योंकि इसकी गहराई सामने पल्ला की गहराई होती है और इसकी एक इंची ज़्यादा इस प्रकार से हम ज़्यादा रख लेंगे, ये एक इंची मात्र इस प्रकार से। इससे ये होता है कि कोई भी बैक पल्ला हो बराबर cutting करने से इधर उधर गला भागने या उतरने लगता है। इससे हमें ये मालूम है कि गला परफेक्ट बराबर ही रहेगा। अब ये हो चुका है। अब हम आपको आस्तीन की cutting बताएंगे। अब ये हमारा कपड़ा बचा हुआ है, इसको हम डबल पल्ला है इसमें, और इस इस प्रकार से हम नाप कर देखेंगे। यहाँ पे 20 इंची आ रहा है, यहाँ पे आराम से 18 इंच हमारी आस्तीन लंबाई आ जाएगी। अब इसको बराबर कपड़े को इस प्रकार से कर लेंगे और इस प्रकार से हम फोल्ड कर देंगे तो यहाँ पे दोनों आस्तीनें हमारी आ जाएंगी इस हिसाब से। अब यहाँ पे हम 18 इंच लंबाई आस्तीन की है। अब इस प्रकार से ऊपर से हम 18 इंच पे निशान लगा लेंगे और यहाँ पे मोहरी हमारी चार चार इंच है तो यहाँ पे पाँच इंच का निशान लगा लेंगे, क्योंकि दबाव एक इंची हो जाएगा और यहाँ पे दो इंची इस प्रकार से और आठ इंची इसकी लूजिंग। अब इस प्रकार से हम आस्तीन की cutting कर देते हैं। ये हमारी आस्तीन की भी cutting हो चुकी है। इसी प्रकार से आप किसी भी कुर्ते की cutting आराम से कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो आप लाइक कमेंट ज़रूर करके बताएं हमें किस प्रकार से आपको कैसा वीडियो लगा, हमारी cutting आपको किस प्रकार से हमने आपको समझाया हुआ है, आप कमेंट में बता सकते हैं।